नमस्कार दोस्तों, वो कहते हैं ना, वो खुद ही जान जाते हैं बुलंदी आसमानों की, वो खुद ही जान जाते हैं बुलंदी आसमानों की, परिंदों को नहीं दी जाती तालीम उड़ानों की। नमस्कार प्यारे बच्चों, एक बार फिर से आपका हार्दिक स्वागत है आपके अपने YouTube channel GK by Pardeep sir पे। और प्यारे बच्चों, आज जो nta की सीरीज है उसकी PDF GK by Pardeep sir का official Telegram group link description में ज्वाइन करना, वहां पर मिलेगी। और nta की सीरीज में जो आपका प्यार मिल रहा है प्यारे बच्चों, इन्हीं से क्वेश्चन आएंगे। जिस बच्चे ने ना एग्जाम तक 100 ये करवाऊंगा मैं, लगभग छप्पन सत्तावन हो गई है, 100 की 100 के लास्ट में नोट्स बनाकर देख लेना, एक एक क्वेश्चन है ना प्यारे बच्चों, पूरी कोशिश है कि यहीं से होकर गुजरे। आगे आता है हरियाणा में भिवानी जिले का विधानसभा क्षेत्र कहाँ पर है? तो भिवानी जिले का विधानसभा क्षेत्र कहाँ पर रहेगा प्यारे बच्चों? आपका लोहारू में रहेगा। कहाँ पर रहेगा? ऑप्शन के हिसाब से भी आराम से एक ही एरिया दिए रखा था, तो लोहारू ये कहाँ का रहेगा? भिवानी का रहेगा। कहाँ का रहेगा? भिवानी का रहेगा। और लोहारू है ना प्यारे बच्चों, ये गालिब का ससुराल भी रहेगा। किसका ससुराल रहेगा? मिर्जा गालिब का क्या था? ससुराल भी कौन सा था? तो मिर्जा गालिब का ससुराल भी कौन सा था प्यारे बच्चों? लोहारू रहेगा। यहां से भी क्वेश्चन आगामी जिले में आएंगे। भवानी है ना, भिवानी है ना, ये प्यारे बच्चों इसे मंदिरों की अधिकता के कारण ना छोटा काशी भी कहा जाता है। वैसे नवग्रह कुंड के कारण छोटा काशी कैथल अलग बात है, मंदिरों की अधिकता के कारण, मंदिरों की अधिकता के कारण छोटा काशी। और इसे बॉक्सिंग का पावर हाउस कहा जाता है। बॉक्सिंग का क्या कहा जाता है? पावर हाउस कहा जाता है। किसको? भिवानी को बॉक्सिंग का पावर हाउस कहा जाता है। और इसे मिनी क्यूबा के नाम से भी भिवानी को जाना जाता है। छोटा क्यूबा भी किसको कहा जाता है? भिवानी को कहा जाता है। ये सारे के सारे क्वेश्चन डायरेक्ट इनडायरेक्ट एग्जाम में रिपीट होंगे। निम्नलिखित में कौन सा, ये पूछना चाहता है, घग्गर नदी की एक सहायक नदी है? तो प्यारे नदी की एक सहायक नदी है, तो ये प्यारे बच्चों, और चोटांग नदी है ना, एचएसएससी ने किसको माना है? चोटांग नदी को घग्गर नदी की क्या माना है? सहायक नदी माना है। किसको माना है? चोटांग नदी को माना है। और घग्गर नदी है ना, ये कहाँ से प्रवेश करती है? तो ये कालका पंचकूला से प्रवेश करती है। और ये प्यारे बच्चों, इस न-, घग्गर नदी पर ना सिरसा में कौन सा बैराज रहेगा? ओटू बैराज रहेगा। और ये नदी है ना, जो घग्गर नदी है ना प्यारे बच्चों, ये स-, आगे सिरसा होती हुई ना आगे राजस्थान में चली जाती है, वहां पर ये मतलब समाप्त हो जाती है। और हरियाणा की ना दो प्रमुख नदियों का जोड़ा पूछा जाए ना, तो एक तो हरियाणा की प्रमुख नदी पूछे, ओनली सिंगल पूछे सबसे ज्यादा तो यमुना रहेगी, लेकिन एक जोड़ा पूछे तो यमुना और घग्गर हरियाणा की क्या रहेगी प्यारे बच्चों, प्रमुख है नदियां रहेगी। इस दोनों क्वेश्चन को रट लेना, क्वेश्चन आएगा ही आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस हर वर्ष कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस हर वर्ष है ना दस दिसंबर को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? और बहुत सी बार ऐसा होता है प्यारे बच्चों, इस दिन ना जो नोबेल पुरस्कार होते हैं ना उनको भी वितरित किया जाता है। नोबेल पुरस्कार किसकी याद में शुरू हुए थे? एल्फ्रेड नोबेल की याद में शुरू हुए थे। कहाँ से होते थे भाई साहब? स्वीडन से होते थे और स्वीडन के एक वैज्ञानिक होते थे। और नोबेल पुरस्कार है ना सबसे पहले 1901 में हेनरी दुनांत को दिया गया। गुरुजी कौन थी? इन्होंने रेड क्रॉस की स्थापना की थी। और इनकी रेड क्रॉस को कितनी बार मिला? तीन बार मिला। और पहले वर्ल्ड वॉर में भी मिला, सेकंड में भी मिला, एक बार और, टोटल तीन बार मिल चुका है। और अगर आए तो इन्होंने किसकी खोज की थी? एल्फ्रेड नोबेल ने डायनामाइट की क्या की थी? खोज की थी, जो विस्फोटक बनाने में प्रयोग होता है। तो अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार इसकी घोषणा कब हुई थी? 1950 में घोषणा हुई थी। प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? तो 1950 में घोषणा हुई थी और प्रत्येक वर्ष कब मनाया जाता है? 10 दिसंबर को मनाया जाता है। और 25 जनवरी 1950 को किसकी स्थापना हुई थी प्यारे बच्चों? 25 जनवरी को हम वोटर डे के रूप में भी मनाते हैं। ठीक है, वेद समाज किससे प्रेरित था? जो वेद समाज है ना प्यारे बच्चों, ये ब्रह्म समाज से प्रेरित था। किस समाज से प्रेरित था? ब्रह्म समाज से प्रेरित होता था। ब्रह्म समाज की स्थापना 1828 में किसने की थी? राजा राम मोहन राय ने की थी। और इनको प्यारे बच्चों राजा की उपाधि किसने दी थी? अकबर सेकंड ने इनको राजा की उपाधि दी। किसके दरबार में भेजा था प्यारे बच्चों? विलियम फोर्थ के दरबार में इनको भेजने का काम है किया था अकबर सेकंड ने। तो वेद समाज किससे प्रेरित था? तो ये प्यारे बच्चों ब्रह्म समाज से प्रेरित था। आगे आते हैं, भारत में पंचायत राज संस्थाओं के चुनाव लड़ने के लिए न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता निर्धारित करने वाला हरियाणा भारत का कौन सा राज्य बना? हरियाणा भारत का सेकंड राज्य बना। ये याद कर लेना। तो कई चीजों में पहले पर रहेगा, जैसे वैट लागू करने वाला हरियाणा भारत का पहला राज्य बना। भूमि स्तर यानी जल स्तर मानचित्र यानी जमीन के नीचे जो जल का मानचित्र लागू करने वाला भी हरियाणा भारत का पहला राज्य बना। और जैसे कोविड को कोविड को पेंडेमिक या महामारी घोषित करने वाला भी हरियाणा भारत का पहला राज्य बना। कोविड का इतिहास लिखने वाला भी हरियाणा भारत का पहला राज्य बना। बहुत सी चीजों में है, लेकिन इस कंडीशन में हरियाणा सेकंड बना था। पहले पर कौन है गुरुजी? पहले पर राजस्थान है। देखो प्यारे बच्चों, यहाँ पर ना पंचायती राज में चुनाव लड़ने के लिए योग्यता है, लेकिन नेता का चुनाव लड़ने के लिए शर्म आती है, कोई योग्यता नहीं है। बस आपका अंगूठा काम करना चाहिए, आप क्या बन सकते हो, नेता बन सकते हो। ये चीजें होती है, थोड़ा सा ध्यान रखेंगे आप। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। और पंचायती राज सबसे पहले 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को नागौर राजस्थान में आया। एक क्वेश्चन, एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है, बना था, ये बना था प्यारे बच्चों यूपीएससी प्री के एग्जाम का क्वेश्चन था कि पंचायती राज का सबसे पहले पायलट ट्रायल कहां पर हुआ, तो वो उन्नीस सौ अट्ठावन में आंध्र प्रदेश में हुआ। लागू नागौर राजस्थान में हुआ। ट्रायल ये रट लेना, नोट डालकर कभी ना कभी इन क्वेश्चन को आप देखोगे। ट्रायल कहां पर हुआ? उन्नीस सौ अट्ठावन में आंध्र प्रदेश में ट्रायल हुआ, और नागौर राजस्थान के बाद भी आंध्र प्रदेश में पंचायती राज आया। ट्रायल पहले हुआ, आया नागौर राजस्थान में, दूसरे नंबर पर आंध्र प्रदेश में आया। ये चीजें आपको थोड़ा सा ध्यान रखनी है प्यारे बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन, पंचायती राज है ना, इसको तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा उन्नीस सौ बानवे में संवैधानिक दर्जा दिया गया। ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई। पंचायती राज के पास कानून बनाने के लिए उनतीस विषय है। निम्न स्तर को ग्राम पंचायत बोलते हैं, शीर्ष स्तर को जिला परिषद बोलते हैं, मध्य स्तर को पंचायत समिति बोलते हैं। तीनों क्वेश्चन आए हैं ये। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंबाला जिले का प्रमुख मेला कौन सा है? अंबाला का मेला ही मेला है वामन द्वादशी का मेला। वामन द्वादशी का मेला भी अंबाला में लगता है। और गुरुजी कौन सा लगता है? और माता अंबा देवी, माता अंबा देवी का मेला भी कहाँ पर लगता है? अंबाला में लगता है। और तीज का मेला भी कहाँ पर लगता है? अंबाला। तो उपयुक्त सभी मेले कहाँ पर लगते हैं? अंबाला में लगते हैं। उपयुक्त सभी भी था तो चारों के चारों अंबाला में, तीनों रहेंगे अंबाला में। संपूर्ण भारत में शिल्पी व कलाकार हरियाणा के किस मेले में भाग लेते हैं? प्यारे बच्चों, जो आज cet का कोर्स है ना, कल किसी कई कारण बच्चों की फीस नहीं कटी थी, तो रिकॉर्डेड तीन सौ निन्यानवे और लाइव पाँच सौ निन्यानवे में आज आज हो रहा है चौहत्तर नौ सौ अठहत्तर four double zero four seven. इस पर आप कॉन्टेक्ट कर सकते हो। cet का लाइव और रिकॉर्डेड कोर्स है, दोनों ले सकते हो। लाइव चाहो लाइव चार से पांच क्लास से लाइव होती है, बाकी रिकॉर्डेड है और ये पूर्णतः रिकॉर्डेड रहेगा। ये आज देख सकते हो पूरा कोर्स है, एक सब्जेक्ट नहीं सभी सब्जेक्ट रहेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, संपूर्ण भारत में शिल्पी व कलाकार हरियाणा के किस मेले में भाग लेने के लिए आते हैं? तो मेले का नाम रहेगा सूरज कुंड मेला। कौन सा मेला? सूरज कुंड मेला पहली बार कब लगा था? उन्नीस सौ सतासी में सूरज कुंड पहले मेला लगा और दो हज़ार तेरह के बाद इसे किसका दर्जा दे दिया गया? अंतरराष्ट्रीय मेले का क्या दे दिया गया था दर्जा। पहली बार थीम स्टेट कौन सा बना था? राजस्थान बना था। पहली बार थीम कंट्री है ना वो मिस्र बनी थी दो हज़ार नौ में, लेकिन पूर्ण रूप से वो नहीं बन पाई थी। फिर दो हज़ार बारह में पूर्ण रूप से थाईलैंड, जैसे आप पढ़ोगे प्यारे बच्चों। तो ये है ना सूरजकुंड मेले का पहली बार आयोजन कब किया गया? उन्नीस सौ सतासी में सूरजकुंड मेले का क्या किया गया था? पहली बार आयोजन किया गया। ये क्वेश्चन आएगा, सारे के सारे शिल्पकार किस मेले में भाग लेने के लिए आते हैं? तो सूरजकुंड मेले में भाग लेने के लिए दूर दूर से शिल्पकार क्या लेते हैं, इस मेले में भाग लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन प्यारे बच्चों, आम मेला किस स्थल पर आयोजित होता है? जो आम मेला होता है ना, कौन सा मेला? आम मेला। आम मेला कहाँ पर लगता है? पिंजौर गार्डन में लगता है। किस गार्डन में लगता है गुरुजी? पिंजौर गार्डन में लगता है। पिंजौर गार्डन ना आए तो गुरुजी क्या आ सकता है? मुगल गार्डन आ सकता है। मुगल गार्डन भी ना आए तो यादवेंद्र गार्डन आ सकता है, क्योंकि इसका जो डिजाइन तैयार किया था या इसको बनवाया था, किसने बनवाया था? नवाब फिदई खान। नवाब फिदई खान कोका ने इसको बनवाने का क्या किया था, काम किया था। तो प्यारे बच्चों वो औरंगजेब के चचेरे भाई थे, इसलिए इसको किस नाम से जानते हैं हम? मुगल गार्डन के नाम से भी जानते हैं। ये सारी की सारी चीजें हैं ना प्यारे बच्चों, आपको ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। कुरुक्षेत्र क्षेत्र का चंद्रगुप्त मंदिर किसको समर्पित है? तो कुरुक्षेत्र क्षेत्र का जो चंद्रकूप मंदिर है ना वो प्यारे बच्चों बर्बरीक, ठीक है, आप खाटू श्याम जी के बारे में सुना होगा, बर्बरीक को समर्पित रहेगा कुरुक्षेत्र का चंद्रकूप मंदिर। कहते हैं प्यारे बच्चों युधिष्ठिर से भी इनका संबंध माना गया था। कुरुक्षेत्र क्षेत्र में कौन सा मंदिर रहेगा? चंद्रकूप मंदिर रहेगा। और सबसे ज्यादा प्यारे बच्चों तीर्थ स्थल पूछे ना तो सबसे ज्यादा तीर्थ स्थल कहाँ पर रहेंगे? तो सबसे ज्यादा तीर्थ स्थल कुरुक्षेत्र में है, इसीलिए इसको तीर्थ, तीर्थों का राज भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे प्यारे बच्चों। ये आता है हरियाणा में कालेश्वर महादेव मठ निम्न में से किस स्थान के नजदीक है? तो कालेश्वर महादेव मठ मंदिर है ना, ये कलेसर नेशनल पार्क के पास रहेगा, लेकिन ऑप्शन में कलेसर नेशनल पार्क नहीं था तो ये अथनी कुंड बैराज के पास रहेगा, और ऑप्शन में अथनी कुंड बैराज भी ना रहे तो ये ताजे बाला बैराज के पास रहेगा। है कहां पर गुरुजी? ये है प्यारे बच्चों कहां पर रहेगा? यमुना नगर में। आपका कलेसर महादेव मठ मंदिर कहां पर रहेगा? यमुना नगर में रहेगा। और यमुना नगर किस नदी के किनारे है? यमुना ना आए यमुना और सरस्वती दोनों होना, तो ये प्यारे बच्चों सरस्वती नदी के किनारे रहेगा, क्योंकि यमुना नदी से पहले भी सरस्वती नदी बहा करती थी। और ऐसा माना जाता है प्यारे बच्चों वैदिक काल की सबसे पवित्र नदी जो हुआ करती थी वो सरस्वती नदी हुआ करती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। हरियाणा के गुरुग्राम में माता शीतला का मंदिर है, तो बिल्कुल है माता शीतला का, जिसके अध्यक्ष हरियाणा के सीएम है। तो मनसा देवी मंदिर कहाँ पर है? तो बोलने की जरूरत ही नहीं है, मनसा देवी मंदिर है ना पंचकुला में है। कहाँ पर रहेगा मनसा देवी मंदिर? प्रॉपर आप ऐसे क्वेश्चन, पंचकुला में मनसा देवी मंदिर कहाँ पर रहेगा? पंचकुला में रहेगा। और इसे प्यारे बच्चों मनसा देवी मंदिर है ना बहुत इंपॉर्टेंट है, उत्तर भारत का खजुराहो वो भीमा देवी मंदिर रहेगा, ठीक है। तो ये मनसा देवी मंदिर कहाँ पर रहेगा? तो ये कहाँ पर रहेगा आपका पंचकुला में। कौन सा मंदिर रहेगा? माता मनसा देवी मंदिर रहेगा। भवानी अंबा मंदिर हरियाणा के किस जिले में है? तो भवानी अंबा मंदिर अंबाला में है। कहाँ पर है? अंबाला में है। माता अंबा अंबा देवी का ये क्वेश्चन आया था, माता अंबा देवी का मेला कहाँ पर लगता है? तो माता अंबा देवी का मंदिर है, मेला कहाँ पर लगता है? अंबाला में लगता है। अंबाला एक बार आया था, आमों की अधिकता के कारण इसका नाम अंबाला पड़ा था। और एक कुछ इतिहासकार कहते हैं अंबा नामक राजपूत ने अंबाला को बसाने का क्या किया था, काम किया था। और लोकसभा की आरक्षित सीट दो ही है, अंबाला और सिरसा। और हरियाणा में दो ही मिलिट्री के एयरफोर्स स्टेशन रहेंगे, अंबाला और सिरसा। ये चीजें ध्यान रखना। रतनलाल कटारिया का नाम यहाँ से सुना होगा आपने। नर नारायण गुफा, नर और नारायण, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, यमुना नगर में है। कहाँ पर है नर नारायण गुफा? कहाँ पर है? यमुना नगर में रहेगा। लेकिन आपसे पूछे प्यारे बच्चों, जो ये तीर्थ हो पूछा जाता है यहाँ से, जैसे ये यमुना नगर में तो नर नारायण क्या रहेगा? गुफा मंदिर रहेगा। एक क्वेश्चन आता है प्यारे बच्चों, भगवान विष्णु, भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी, लक्ष्मी का वास, या आपसे कहेगा लक्ष्मी नारायण का वास किस सरोवर में माना जाता है? तो सनहित सरोवर में माना जाता है। सनहित सरोवर। गुरुजी सनहित सरोवर कहाँ पर है? तो सनहित सरोवर कहीं पर भी नहीं है प्यारे बच्चों, वो आपका कुरुक्षेत्र में रहेगा सनहित सरोवर। और ये क्वेश्चन आएगा कहाँ पर सात सरस्वती नदियों का संगम होता है? तो सात सरस्वती नदियों का भी संगम कहाँ पर होता है? सनहित सरोवर में रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। गुरु जम्बेश्वर, ये भी हरियाणा पुलिस सब इंस्पेक्टर का क्वेश्चन था। गुरु जम्बेश्वर जी को किसका अवतार माना जाता है? तो गुरु जम्बेश्वर जी को भगवान विष्णु का अवतार, या आपसे पूछेगा भगवान विष्णु जी का अवतार या लक्ष्मी नारायण का क्या माना जाता है? अवतार माना जाता है। और ये पूछा जाएगा कौन सी जाति मानती है, तो बिश्नोई जाति मानती है। कौन सी जाति मानती है? बिश्नोई जाति मानती है। क्योंकि गुरु जम्भेश्वर भगवान का जन्मदिन है ना, वो भी जन्माष्टमी के दिन हुआ। भगवान श्री कृष्ण का जन्म भी जन्माष्टमी के दिन हुआ। दोनों ही किसके अवतार है? भगवान विष्णु के अवतार माने जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट परशुराम, भगवान परशुराम भी है ना, भगवान विष्णु के अवतार माने जाते हैं। निम्न में कौन सा क्षेत्र विवरण हरियाणा की भूमि के लिए उपयुक्त है? तो हरियाणा की भूमि चपटी और सूखी, यह क्वेश्चन पूछा गया था प्यारे बच्चों आगामी, चपटी और सूखी। हरियाणा की भूमि कैसी रहेगी? चपटी और सूखी रहेगी। हरियाणा की भूमि कैसी रहेगी? चपटी और क्या रहेगी प्यारे बच्चों? सूखी रहेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। निम्न में कौन सा महीना हरियाणा में सबसे गर्म महीना है? जोड़ा पूछे तो मई जून का महीना गर्म है। एक पूछा था और एचएसएससी ने क्या माना था, कौन सा सबसे गर्म महीना है? मई या ठंडा कल बताया था। दिसंबर जनवरी जोड़ा था और जनवरी महीना वैसे ज्यादा क्या माना गया था, एचएसएससी ने ठंडा माना था। गर्मी हालांकि जून में भी ज्यादा पड़ती है, लेकिन एचएसएससी ने एक एग्जाम में मई माना था, जोड़ा मई जून आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सी मिट्टी हरियाणा में नहीं पाई जाती? ये सुनकर आपको अजीब लगेगा, लेकिन एचएसएससी ने माना था हरियाणा में काली मिट्टी नहीं पाई जाती। तो कौन सी मिट्टी हरियाणा में नहीं पाई जाती प्यारे बच्चों? तो हरियाणा में काली मिट्टी नहीं पाई जाती। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। हरियाणा की औसत वार्षिक वर्षा क्या है? इसने सेंटीमीटर में पूछा है, तो लगभग प्यारे बच्चों 535 के आसपास सेंटीमीटर, 536.5, 536.5 मिलीमीटर औसत वर्षा के वार्षिक वर्षा होती है। और हरियाणा में वर्षा क्या होती है प्यारे बच्चों? कम होती है। ज्यादा पूछे तो हरियाणा में वर्षा है ना आपका पंचकुला में ज्यादा होती है, और ऑप्शन में पंचकुला ना आए अंबाला में ज्यादा होती है। और कम पूछे तो आपकी प्यारे बच्चों सिरसा और महेंद्रगढ़ वाले एरिया में वर्षा क्या होती है हरियाणा में कम होती है। नेक्स्ट है, अंबाला और कैथल जिले की मिट्टी का रंग कैसा है? तो अंबाला और कैथल जिले की मिट्टी का रंग पीला दूसर रहेगा। कौन सा रहेगा? पीला दूसर रहेगा। अंबाला और कैथल जिले की मिट्टी का ये क्वेश्चन पूछा गया था, अंबाला और कैथल जिले की मिट्टी का रंग कौन सा रहेगा? तो अंबाला और कैथल जिले की मिट्टी का रंग है ना, तो कौन सा रहेगा? पीला दूसर रंग रहेगा। ये भी प्यारे बच्चों एचएसएससी ने पूछने का काम किया था। आगामी एग्जाम में भी ये क्वेश्चन आ सकता है, कौन सा रहेगा? पीला दूसर रहेगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं प्यारे बच्चों।
ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हरियाणा में मारकंडा नदी का पुराना नाम क्या था? तो मारकंडा नदी का जब जब भी नाम आए ना, तो मारकंडा नदी का पुराना नाम क्या था? अरुणा होता था। पहले कहते हैं ये ये प्यारे बच्चों एक मारकंडे ऋषि से भी संबंधित मानी जाती है और पहले कहते हैं इसको शाहाबाद मारकंडा के नाम से भी जाना जाता था। मारकंडा नदी को किस नाम से जाना जाता था? शाहाबाद मारकंडा के नाम से भी जाना जाता था। और इस नदी का पुराना नाम पूछे तो कौन सा रहेगा? तो मारकंडा नदी का प्राचीन नाम कौन सा हो जाएगा? अरुणा हो जाएगा। ये पेपर में बहुत ज्यादा बार पूछा जाने वाला क्वेश्चन है और आगामी एग्जाम में भी प्यारे बच्चों ये क्वेश्चन आपको देखने को पक्का मिलेगा। थोड़ा सा इस बात का आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन भी बड़ा प्यारा क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, एचएसएससी ने पूछने का काम किया था। हरियाणा की एकमात्र सदा नीरा कौन सी नदी है? तो हरियाणा की एकमात्र सदा नीरा पूछे ना यमुना नदी रहेगी। और यमुना नदी है ना, ये यमुनोत्री उत्तराखंड से निकलती है और प्रवेश करेगी ताजेवाला बैराज से। ऑप्शन में ना हो तो अथनी कुंड बैराज मिलेगा, अथनी कुंड बैराज ना हो तो किस नेशनल पार्क के पास से? कलेसर नेशनल पार्क के पास से प्रवेश करती है। और कलेसर नेशनल पार्क के पास कालेश्वर महादेव मठ मंदिर रहेगा। कालेश्वर महादेव मठ मंदिर भी इसके पास है रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर प्यारे बच्चों बढ़ने का काम करते हैं। निम्नलिखित में हरियाणा में कौन सी घग्गर नदी की एक सहायक नदी है? तो घग्गर नदी की एचएसएससी ने जो सहायक नदी मानी है ना, वो कौन सी मानी है? चोटांग है ना, वो घग्गर नदी की क्या रहेगी? सहायक नदी रहेगी। घग्गर नदी की सहायक नदी कौन सी रहेगी? चोटांग नदी रहेगी। यमुना नदी हरियाणा में निम्नलिखित में किस भौगोलिक अवस्थितियों से प्रविष्ट होती है? तो यमुना नदी हरियाणा में आए तो वही है प्यारे बच्चों, ताजेवाला बैराज से हरियाणा में एंट्री होती है। ताजेवाला ना आए तो अथनी कुंड आएगा, अथनी कुंड ना आए तो कलेश्वर, जो कलेसर नेशनल पार्क के पास से यमुना नदी हरियाणा में एंट्री करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। ये पेपर में ये भी क्वेश्चन आ चुका है, हरियाणा में इंदौरी नदी के उद्गम किसके निकट होता है? बहुत बार क्वेश्चन आगामी एग्जाम में भी प्यारे बच्चों ये क्वेश्चन आपको डायरेक्ट देखने को मिलेगा। जो इंदौरी नदी है ना, इसका उद्गम है ना मेवात की पहाड़ियों से होता है। किस पहाड़ियों से होता है? मेवात की पहाड़ियों से इस नदी का क्या होता है? उद्गम होता है। किन पहाड़ियों से होता है? मेवात की। हरियाणा में इंदौरी नदी का उद्गम खाली स्थान के निकट से होता है, तो मेवात की पहाड़ियों के निकट से इस नदी का क्या होता है? उद्गम होता है। और प्यारे बच्चों जो मेवात है ना, ये यहाँ पर कौन सा नृत्य होता है? मजीरा, रट लेना, रतवाई, ये दो नृत्य मेवात के फेमस है रहेंगे। और ये मेवात है ना प्यारे बच्चों, जो हरियाणा का पहला मोबाइल कोर्ट या चल न्यायालय खुला था, वो भी कहाँ पर खुला था? मेवात में खुला था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ने का काम करते हैं। ये भी हो गया, ये भी हो गया। ये प्यारे बच्चों यमुना नदी वाला है ना, ये सबसे ज्यादा आगामी एग्जाम में एचएसएससी है ना पूछने का क्या करेगी, काम करेगी। मैं हमेशा बच्चों को एक ही बात बोलता हूं कि अपनी तैयारी को उस लेवल तक लेकर जाओ प्यारे बच्चों, जिस दिन आप एग्जाम दो ना तो माँ सरस्वती को भी आप पर क्या होना चाहिए, गर्व होना चाहिए कि वास्तव में मेरे बेटे ने क्या की है, पढ़ाई की है। देखो आलोचकों से घबराकर अगर आपने तैयारी छोड़ दी ना तो ये आलोचक बोलते ही रहेंगे। सचिन तेंदुलकर की जब जब आलोचना होती थी ना, सचिन अगले मैच में सेंचुरी लगाकर उनको जवाब दिया करता था। अब आपकी आलोचना हो रही है तो आप है ना कैसे जवाब देना है, आपको एग्जाम क्रैक करके जॉब लगकर जवाब देना है। तो प्यारे बच्चों मैं हमेशा से अपने बच्चों को एक बात बोलता हूं कि देर से बनो लेकिन ज़रूर बनो, ये दुनिया खैरियत नहीं हैसियत पूछने वाली दुनिया है। तो दुनिया को दिखाने के लिए ना आपका बनना, कामयाब होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो प्यारे बच्चों ये nta की सीरीज़ आपको कैसी लग रही है हर एक बच्चा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आज के लिए प्यारे बच्चों इतना ही है, कल आपसे हम दोबारा रूबरू होंगे। तब तक के लिए एक ही बात कहूँगा, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपना और अपनों का ध्यान रखिए और किसी भी हालत में ना एजुकेशन को रुकने मत देना। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, लव यू ऑल।